स्वागत है दोस्तों आपके अपने channel SG Food World में। आज मैं लाई हूँ आपके लिए क्वीन ऑफ ऑल रेसिपीज़, जिसका नाम है Golden Queen. जितना इसका नाम शाही है उतनी ही ये रेसिपी भी। जितनी टेस्टी ये खाने में है उतनी ही आसान बनाने में है। इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले आइए दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। इस स्पेशल रेसिपी के लिए और इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा आपको। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें रेडी करना है बेसन का घोल। बेसन के घोल के लिए Ingredients देख लेते हैं। एक चौथाई टीस्पून अजवाइन, तीन चौथाई टीस्पून dhaniya powder, एक tablespoon rice flour. Rice flour की वजह से हमारी जो Golden Queen है वो बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। एक चौथाई टीस्पून haldi, एक चौथाई टीस्पून नमक, तीन चौथाई कप मिल्क, Boiled Milk लेना है। आप मिल्क की जगह पानी भी ले सकते हैं, पर मैंने मिल्क इसलिए लिया है क्योंकि जब हम बैटर बनाएंगे और इसमें ब्रेड को डुबोएंगे तो फ्राई करने में ब्रेड ऑयल कम सोक करती है। ये बहुत ही यूज़फुल टिप है आप लोगों के लिए। 6 टेबलस्पून बेसन लेना है। आप इसकी जगह मैदा भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने बेसन इसलिए लिया है, ये बहुत ही पौष्टिक होता है और हाई इन प्रोटीन होता है। मैं अपनी रेसिपीज़ में टेस्ट के साथ साथ हेल्थ का भी बहुत ध्यान रखती हूँ, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप बेसन ही लें। और लेना है थोड़ा सा चॉप किया हुआ धनिया। अब बैटर बनाते हैं। एक बाउल लेंगे और उसमें ऐड करेंगे बेसन, साथ ही हम ऐड कर देंगे सारे ड्राई Ingredients, dhaniya powder, rice flour, haldi, नमक, अजवाइन और चुटकी भर हींग। हींग डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है, इसलिए मैंने इसे भी ऐड किया है। मिक्स कर लेंगे। अब धीरे-धीरे करके ऐड करेंगे मिल्क ताकि लम्स ना पड़े, और साथ ही मिक्स करते जाएंगे। ध्यान रखें दोस्तों, दूध एक बारी में ऐड नहीं करना है, धीरे-धीरे करके ऐड करना है ताकि हमारे बैटर में कोई भी गांठें ना पड़े।
मिक्स करने के बाद ऐड करेंगे धनिया। इस बैटर की कंसिस्टेंसी ना तो ज़्यादा गाढ़ी होनी चाहिए और ना ही पतली, जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। बैटर रेडी है। अब हम रेडी कर लेते हैं आलू की स्टफिंग। स्टफिंग के लिए हमें लेना है एक चौथाई टीस्पून जीरा, नमक थ्री फोर टीस्पून। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधी हरी मिर्च चॉप की हुई, आधा टीस्पून लाल मिर्च, ढाई टीस्पून dhaniya powder, चार बॉयल्ड आलू जिसे हमने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है ताकि हमारी स्टफिंग बिल्कुल एक जैसी बने। इंग्रेडिएंट्स रेडी हैं। एक बाउल लेंगे और उसमें ऐड करेंगे बॉयल्ड आलू मैश किए हुए। बाकी इंग्रेडिएंट्स जो हमने रेडी किए थे वो भी डाल लेंगे। नमक, dhaniya powder, जीरा, लाल मिर्च, हरी मिर्च। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं स्पून से मिक्स कर रही हूँ, आप चाहें तो हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं, क्योंकि मसालों को हमें अच्छे से मिक्स करना है तो कोई भी तरीका अपनाएं, पर स्टफिंग एक जैसी होनी चाहिए। बाकी सारे इंग्रेडिएंट्स भी देख लेते हैं। दो अनियन चॉप किए हुए, बारीक चॉप करना है, मोटा चॉप नहीं करना क्योंकि ये मुंह में आके बहुत अच्छा सा टेस्ट देता है। धनिया चॉप किया हुआ, भुजिया, मैंने यहाँ पे बारीक भुजिया ली है, आप बीकानेरी वाली मोटी भुजिया भी ले सकते हैं। दोनों ही बहुत ही अच्छा फ्लेवर देती हैं इस रेसिपी में। धनिए की हरी चटनी, Tomato Ketchup, और लेनी है छः ब्रेड। मैंने यहाँ पे आटा ब्रेड ली है, आप वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। इंग्रेडिएंट सारे रेडी हैं अब तो बनाते हैं Golden Queen. आप एक कढ़ाई में ऑयल गरम करने के लिए रख दीजिए। हमें डीप फ्राई करना है और फ्लेम को मीडियम रखिए। एक और बहुत ही यूज़फुल टिप मैं आपको देने जा रही हूँ, ध्यान रखिएगा। फ्राई करने से पहले चुटकी भर नमक अगर आप ऑयल में डाल देते हैं तो जो भी ब्रेड या कुछ भी आप फ्राई कर रहे हैं तो वो ऑयल कम एब्जॉर्ब करेगा। अब एक ब्रेड स्लाइस लेंगे और उसको हाफ कट कर लेंगे, जैसे मैं दिखा रही हूँ आपको वीडियो में। बाकी सारी ब्रेड्स भी इसी तरह काट लेंगे।
अब ब्रेड की एक साइड पे आलू की स्टफिंग लगाएंगे। स्टफिंग लगाने के बाद अच्छे से हाथों से दबाएंगे। ये मिक्सचर को अच्छे से दबा दबा के लगाना है ताकि ये आलू की स्टफिंग गिरे नहीं। बाकी सारी ब्रेड slices भी इसी तरह रेडी कर लेंगे। आलू की स्टफिंग लगाने के बाद इस पूरी साइड को आप बेसन के बैटर से कवर कर लें, जिस तरह मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, ताकि आलू पूरे अच्छे से कवर हो जाएं बेसन से। ध्यान रखें, बैटर लगाने से पहले आप ये ज़रूर चेक कर लें कि आपका जो ऑयल है आपने रखा है कढ़ाई में वो गर्म हो चुका है, क्योंकि बैटर लगाने के बाद हम एक भी मिनट वेस्ट नहीं कर सकते। हम इसे फ्राई करने के लिए कढ़ाई में डाल देंगे। जिस साइड आपने बेसन लगाया है वो साइड नीचे आनी चाहिए। इसे गोल्डन ब्राउन कलर आने तक डीप फ्राई कर लेंगे। बाकी सारी ब्रेड slices भी इसी तरह रेडी कर लेंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। जिस प्लेट में आपने टिश्यू रखा था अब उस प्लेट में इसे निकाल लेंगे। ऑलमोस्ट रेडी है ये, आप ज़रूर ट्राई करें। ब्रेकफास्ट एंड स्नैक टाइम के लिए बहुत ही delicious रेसिपी है ये। बाकी सारे ब्रेड slices भी इसी प्रकार रेडी कर लेंगे। अब जिस प्लेट में आपको सर्व करना है उस प्लेट में आप दो ब्रेड के रेडी slices रखेंगे। इस पे लगाएंगे Tomato Ketchup, स्पून से अच्छे से फैला लेंगे। उसके बाद लगाएंगे Hari Chutney. हर एक बाइट में इसका अलग ही ज़बरदस्त स्वाद आएगा आपको। ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे अनियन चॉप किया हुआ। मेरे तो अभी से ही मुंह में पानी आ रहा है। मुझे पक्का यकीन है कि आप लोगों को ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी, तो ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को एक बार। हर लेयर का अलग ही टेस्ट आएगा आपको। ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे Bhujia. ये Golden Queen को बहुत ही क्रिस्पी बना देगी।
अब कंप्लीट करते हुए इस रेसिपी को ऊपर से डालेंगे हरा धनिया। अब गर्मा गर्म सर्व करें। एंजॉय करें ये रेसिपी अपनी फैमिली के साथ। भूलिएगा मत शेयर करना अपने सजेशंस एंड कमेंट्स। मिलूंगी ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। और भूलिएगा मत अपना प्यार बरसाना हम पे लाइक, शेयर एंड कमेंट के ज़रिए।